Demon Slayer Hashira training movie से लेकर खुद एक Demon Slayer बनने तक, जुजुत्सु काइसन से लेकर ग्लोबल इन डिमांड अवार्ड्स तक और solo leveling one piece Attack on Titan और भी भाई सारी भाई खबरें हैं। तो चलो शुरू करते हैं हमारा एपिसोड 9 ऑफ Anime Khabro ki leher. सबसे पहले जैसे कि भाई Demon Slayer हाशिरा ट्रेनिंग की जो मूवी थिएटर्स में अभी लग रही है 23 फरवरी को हमारे यहाँ भी इंडिया में भी लगने वाली है, उसको भैया मिल चुकी है आर रेटिंग।
अच्छा।
तो अब इसका मतलब क्या समझे?
क्या?
जैसे कि स्क्रीनिंग हो गई, कुछ कुछ चीजें उसकी लीक हो गई, हाइप बढ़ गई, हमने वो चीजें कवर कर दी। और आर रेटिंग शायद तुमको पता होगा उन शोज उन मूवीज को मिलती है जो कि भाई काफी ज्यादा जिनमें इंटेंस वायलेंस होता है, इंटेंस ग्राफिक्स वगैरह होते हैं, मतलब दिल दहला देने वाली चीजें, और बाकी और भी चीजें लाइक अडल्ट वगैरह, तो वो सब तो अडल्ट सीन वगैरह नहीं होंगे इस Demon Slayer मूवी में, इसलिए मिला इसको आर रेटिंग क्योंकि खून खराबा, डीमंस का पिलावा, वही सब है। और जैसे कि बात हम कर चुके हैं, लीक्स जैसे आ चुकी है, क्या क्या हमें इसमें कुछ देखने मिलने वाला है, जो फाइट्स वगैरह सानेमी और इगोरो की देखने मिलने वाली है, उसी की वजह से होगा। तो आर रेटिंग मिलने से यही मतलब हमें समझ में आता है कि भाई खतरनाक एक्शन है और वायलेंस भी ऊपर है। आगे फनीमेशन की तरफ से एक ब्रेकिंग न्यूज आती है, तो उसमें है कि वो बंद होने वाला है, फनीमेशन स्ट्रीमिंग सर्विस बंद होने वाली है, इसका सनसेट आ गया। और जैसे हमारा क्रंची रोल काम करता है, स्ट्रीमिंग सर्विस है, उसमें हम एनीमे देख सकते हैं, बस एक सब्सक्रिप्शन ले लो, एनीमे देखते रहो। वैसे ये फनीमेशन भी है, सब्सक्रिप्शन लेके एनीमे वगैरह देख सकते हो। और वैसे तो इससे रिलेटेड न्यूज पहले ही आ गई थी 2021 में कि फनीमेशन क्रंची रोल के अंदर मर्ज होने वाला है। और अब जैसे कि क्रंची रोल ने फनीमेशन के अंदर का जो माल हुआ करता था लाइक माई हीरो एकेडमी वगैरह, वो सब अपने अंदर ले लिया है। एक तरीके से बोल लो फनीमेशन की जॉब खप गई। एंड फिर फाइनल डेट भी आ चुकी है, फनीमेशन हमारा सेकेंड अप्रैल 2024 को बंद हो जाएगा और 2 अप्रैल तक तो बिल्कुल सही चलेगा, जैसे चलता आ रहा है चलता रहेगा। सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो तुम चाहो तो, पता नहीं कौन लेगा अब। और अगर पहले से किसी की सब्सक्रिप्शन है तो वो उसको कैंसिल कर सकता है। और एक और ऑप्शन है जैसे कि फनीमेशन और क्रंची रोल मर्ज हो रहे हैं, अंदर घुस रहा है फनीमेशन क्रंची रोल के, तो तुम्हारा अकाउंट भी फिर क्रंची रोल में शिफ्ट हो जाएगा अगर तुम करना चाहते हो तो। तो क्या होगा कि फनीमेशन की सब्सक्रिप्शन क्रंची रोल में चलने लगेगी, क्रंची रोल में एनीमे देखो फिर तुम। तो जिनका भी अकाउंट वगैरह हो, लग तो नहीं रहा किसी का है, पर बताना तो फर्ज है। अब भाई साहब एक तगड़ी खबर है, जैसे कि जापान ने भाई Demon Slayer एनीमे को बनाया है, अब जापान वाले तुम्हें Demon Slayer कॉप्स का मेंबर भी बना देंगे, एक certified Demon Slayer corps member.
क्या बात कर रहे हैं?
तो क्या तुम्हें बनना है? तो इसके लिए जापान जाना पड़ेगा। ए। तो ये, तो ये एक स्पेशल इवेंट हो रहा है वीएस पार्क में, या फिर शायद इसको वर्सूस पार्क बोलेंगे। ये वर्सूस पार्क या फिर वीएस पार्क ओन करती है हमारी बैंडाई नैमको कंपनी, जो कि काफी बड़ा नाम है एक। तो इस Demon Slayer वाले स्पेशल इवेंट में वहां पे क्या होगा, जो बंदे वहां पे ज्वाइन करेंगे सबसे पहले उनका एक एप्टीट्यूड ब्रीदिंग टेस्ट होगा, जिससे उनकी ब्रीदिंग स्टाइल पता लगाई जाएगी कि उनकी कौन सी ब्रीदिंग स्टाइल है। Water, thunder, beast, stone, wind, love, love. Breathing style पता लगने के बाद उनको फिर ट्रेनिंग बताई जाएगी कि उनको किस प्रकार की ट्रेनिंग करनी है। और ट्रेनिंग में बेसिकली क्या होगा, वहां का जो थीम पार्क है वहां नॉर्मल जो चैलेंजेस है Demon Slayer से रिलेटेड नहीं, नॉर्मल जो गेम्स और चैलेंजेस वगैरह वहां पहले से अवेलेबल है वो करवाए जाएंगे ट्रेनिंग के नाम पे। और जो बंदा वो गेम्स और चैलेंजेस वगैरह को वहां के पूरे कर लेगा थीम पार्क के, उसको मिलेगा एक स्पेशल स्टिकर, जिससे कि पता चलेगा भाई साहब ने पूरे चैलेंजेस कंप्लीट कर लिए, ट्रेनिंग पूरी हो चुकी है इनकी, और मतलब उसने इस ब्रीदिंग स्टाइल में पूरी महारत हासिल कर ली है। और साथ ही साथ एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा जिसमें लिखा रहेगा you are a certified member of Demon Slayer corps. तो सुनने में तो बढ़िया है, इमेजिन करके देखो, हाँ बस इमेजिन नहीं करो। और हाँ, जो चैलेंजेस वगैरह, जो ट्रेनिंग वगैरह वो करवाएंगे, तो उसमें पता नहीं कौन सी एक्टिविटी चैलेंज वगैरह करवाएं, बट एक एक्टिविटी यहाँ पे कंफर्म है और ये एक्टिविटी Demon Slayer पे बेस्ड होगी जिसका नाम है स्लिंग एडवेंचर। ये एक डिजिटल एक्टिविटी होगी जिसमें सामने बहुत बड़ी स्क्रीन लगी होगी, वहां पे कई सारे टारगेट्स आएंगे, उन्हें तुम्हें रियल बॉल की मदद से हिट करना पड़ेगा और शायद टारगेट्स में डीमंस वगैरह ही होंगे। और वहां इंटरेस्टिंग बात यह है कि वहां फीचर किए जाएंगे तानजीरो जेनित्सु और इनोस्के उनके ओरिजिनल वॉइस एक्टर्स के साथ। और जाहिर सी बात है वो स्क्रीन ही में देखेंगे, शायद हमको मदद करेंगे डीमंस वगैरह को मारने में बॉल्स की मदद से।
वाह।
और ये चलेगा 8 फरवरी से 17 अप्रैल तक। और डिटेल्स वगैरह जाननी है तो वेबसाइट पे जाकर सर्च कर सकते हो, सब मिल जाएगा। बट मेन चीज ये है, इसके लिए जापान जाना पड़ेगा बंदों को। और यहाँ पे भाई मूवी देखने नहीं जा पाते हम इनकी जो आने वाली हाशिरा ट्रेनिंग, वहाँ कहाँ से।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
और oshi no ko के live action की जैसे कि खबर निकल के आई थी भाई साहब, live action इसका अनाउंस हो चुका है, जिसके कुछ इनिशियल इमेजेस वगैरह निकली थी। पिछले एपिसोड में हमने कवर किया था। जैसे ही उसकी अनाउंसमेंट वगैरह हुई उससे भाई साहब इतना हल्ला बोल गया पूरे कम्युनिटी में। ज्यादातर लोगों का भाई सिंपल से यही कहना है कि ये क्या बवासीर बना रखा है भाई, बंद करो उसको। और कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई एनीमे का नेचर live action type का है ही नहीं, वो एनीमे वाली चीज ही है, तो please for God sake stop. तो इसका मतलब ज्यादातर भाई साहब लोग खिलाफ में ही हैं इस live action के, oshi no ko के। बट कुछ बंदे यहाँ पे ऐसे भी आ जाते हैं, बोलते भाई साहब डोंट जज a book by its cover guys, please have some patience. आप साफ साफ यही है कि भाई वक्त को बोलने का मौका दिया जाए। इसका टीजर ट्रेलर वगैरह आने दो, जल्दी देखने मिल जाएगा। शो तो विंटर की इन रिलीज डेट दी है, बट टीजर वगैरह तो जल्दी आ जाएगा। तब बात करेंगे जब देखते हैं कौन सी बुक कौन सा कवर। अभी तो हमने अवार्ड्स के बारे में कई चीजें सुन ली होगी, क्रंची रोल के जैसे अवार्ड सिस्टम होते हैं, अवार्ड दे देते हैं, और भी अलग अलग वेबसाइट ब्रांड्स वगैरह यहाँ पे अपने अवार्ड सिस्टम निकालते हैं, भाई अवार्ड दे देते हैं कोई भी शो वगैरह को ऐसे। तो यहाँ पे एक अवार्ड सिस्टम का नाम है जिसका नाम है Global Demand Award, और इसी के सिक्स्थ इंस्टॉलमेंट का रिजल्ट आ चुका है। और इस अवार्ड में वो शोज आते हैं जिनकी सबसे ज्यादा डिमांड वगैरह हो, वो लिए जाते हैं, उनको अवार्ड दिए जाते हैं। तो यहाँ पे जो इंटरेस्टिंग बात होती है भाई, यहाँ पे पूरी जो टीवी सीरीज की कैटेगरी है जिसमें पूरी दुनिया के टीवी शोज वगैरह जितने भी आए वो सारे के सारे नॉमिनी थे, बट वहां पे जो बाजी मारता है वो है कौन है? Jujutsu Kaisen. You are my special. हाँ भाई, Jujutsu kaisen ये अवार्ड जीत गया और that's insane. पूरे वर्ल्ड के टीवी शोज को पीछे छोड़कर एनीमे के शोज को तो पीछे सारे छोड़ ही दिया है और, और बाकी शोज को भी पीछे छोड़ के नंबर वन। और ये रिजल्ट जैसे कि 2023 के हैं। और देखने वाली बात ये आ जाती है कि one piece का भी यहाँ पे काफी बड़ा इवेंट हुआ था 2023 में, और Attack on Titan भी एंड हुआ था 2023 में, पर Jujutsu Kaisen beats them all. और जैसे कि ये पॉपुलैरिटी और डिमांड दिखती भी है, जो बंदा Jujutsu kaisen देखा भी ना होगा उसको पता है भाई कितनी बवाल मचा रखा है Jujutsu kaisen ने। ज्यादा कहीं मत जाओ, तुम Jujutsu kaisen की वीडियोस पे व्यूज ही देख लो। नहीं मेरे चैनल पे मत देखना, मे, मेरी किस्मत अलग है, बाकियों के चैनल पे देखो, Jujutsu kaisen video बनाते रहते हैं, बंदे व्यूज देते चले जाते हैं। और पूरी टीवी सीरीज की तो एक कैटेगरी थी और दूसरी कैटेगरी यहाँ पे एनिमे की भी थी, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे भी Jujutsu kaisen ही आएगा। और एक कैटेगरी थी एशिया से मोस्ट इन डिमांड शो, और उसमें जीतता है ये रिश्ता क्या कहलाता है।
सीरियसली पता नहीं कब से शो चल रहा है, लेकिन आज तक किसी को नहीं पता ये रिश्ता क्या कहलाता है। क्या? Most in demand book adaptation की कैटेगरी में जीतता है the Witcher, super hero category में जीतता है लोकी, हाँ जीतना भी था बढ़िया शो, और भी कुछ कैटेगरीज हैं बट हमारे काम की यही थी। और एक काम की इन्फॉर्मेशन 2020 के स्टार्ट में ही आ गई थी। क्या हुआ कि वन पीस के एक एनिमेटर ने एक बात कही कि वन पीस का एपिसोड ऑफ द ईयर जल्दी रिलीज होने वाला है, और तो इसका सीधा सीधा मतलब वन पीस के best epic episode of the year जो सबसे बेस्ट होने वाला है साल का, वो आने की बात हो रही है सीधी सीधी। और बस कब आएगा, क्यों आएगा, कैसे आएगा, कुछ नहीं भाई, बस आग लगा दी तो क्या होगा उसके बाद, आग लग जाएगी। यस वही हुआ। सब जानना चाह रहे हैं कि भाई उस एपिसोड में ऐसा होगा क्या, वो, वो कौन सा चैप्टर अडेप्ट करेगा वो एपिसोड, तो क्या दिखाएगा वो एपिसोड। तो ज्यादातर लोगों का तो यहाँ पे कहना है और जो मुझे भी लगता है कि वही होगा, लूफी वर्सेस लूची की फाइट यहाँ पे उसमें अडेप्ट करी जाएगी, वही हो सकता है बेस्ट एपिसोड। और जोरो वर्सेस काकू की फाइट भी हो सकती है, कौन जाने, अभी कुछ हुआ नहीं है, आए नहीं है। और थोड़ी बहुत संभावना गार्प वर्सेस किजारू की फाइट की भी हो सकती है जो कि बहुत खतरनाक थी। और ये सब चर्चा चली रही थी कि इसी बीच यहाँ पे फैन एनिमेटेड फाइट आ जाती है, जैसे पहले वीडियो गेम नहीं आते थे उस स्टाइल में इस फाइट को एनिमेट किया गया है। बट तुम इस फाइट को देखो भाई, एनिमेशन स्टाइल अलग है पर देखने में भाई काफी मजा आ रहा है, पूरा मतलब तृप्ति मिल जाएगी ऐसा एनिमेशन, और इसलिए इसको अप्रिसिएशन तो मिलना चाहिए। और एनिमेशन के अलावा भी इस फैन एनिमेशन की एक और चीज में तारीफ हो रही है, पेसिंग, क्योंकि वन पीस के ओरिजिनल एनिमे की पेसिंग की हालत के बारे में पता है, जितना इस फैन एनिमेशन ने दो मिनट में कवर कर दी है वो चीज भाई वन पीस का ओरिजिनल एनिमे दो एपिसोड में कवर करेगा, इतना हाल है वहां का। और बीच में एक रिपोर्ट आई थी, मैं उसको कवर नहीं कर पाया था, पिछली एपिसोड में कवर कर देता, पर कोई बात नहीं, अभी करते हैं। ताइतो बान, संग जिन वू का जापानीज वॉइस एक्टर, जब वो एपिसोड फोर की स्नेक वाली फाइट का सीन रिकॉर्ड कर रहा था तो भाई साहब उसको रिकॉर्ड करते करते उसके मुंह से खून आ गया। नहीं भाई लिटरली इतना ऐसा वॉइस एक्टिंग कर दिया, इतना भाई वो खो गया रोल में कि ही कॉक्ड अ ब्लड। और ये इसके डायरेक्टर शिनसुके नागासीके ने ही बताया है। कुछ सूत्र यहाँ पे ये भी बोलते हैं कि ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म नहीं है, अब डायरेक्टर बोल रहा है और कंफर्म नहीं है, अगर कंफर्म कर देंगे तो लोग शायद फिर ये बोलने लगे कि भाई कैसी वॉइस एक्टिंग करवा रहे हैं आप, आप अपने वॉइस एक्टर का ख्याल नहीं, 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 आप अपने वॉइस एक्टर का ख्याल ही नहीं रखते, ये सब बोलने लग जाएंगे, इसलिए कंफर्म शायद नहीं कर रहे। पर जो भी कहो वो सीन था तो भाई काफी घातक, उसकी जब सुनोगे ना सही में लगे कि हाँ कोई आम इंसान तो बहा देगा। spy family code white करके मूवी आने वाली थी स्पाई फैमिली की, जो कि आ चुकी है, जापान में रिलीज हो चुकी है दिसंबर में ही दो हजार तेईस पिछले साल। इसके बारे में हमने ज्यादा बात नहीं करी थी, बस यही देखा था कि आ रही है। पर now Japan में जैसे रिलीज हो चुकी है, वर्ल्ड वाइड भी ये रिलीज होने वाली है। एक दो दिन पहले इसके इंग्लिश डब ट्रेलर भी आए हैं और अप्रैल से ये मूवी पूरी दुनिया जमाने में रिलीज होगी, इंडिया छोड़ के। यहाँ पीवीआर जो एनीमे मूवी दिखा लेता है उनका दिमाग अलग ही चलता है, पता नहीं इंडिया में ये मूवी देखने मिलेगी कि नहीं, क्या पता। यहाँ के ऐसा ही हाल रहते हैं, देखने क्या मिलेगा नहीं मिलेगा, कुछ लास्ट में जाके अनाउंसमेंट होती है। ऐसे ही एक और मूवी है the boy and the heron, वो भी काफी पसंद करी जा रही है मूवी, भाई अवार्ड विनिंग मूवी है, उसको भी भाई साहब कोई ठिकाना नहीं इंडिया में रिलीज होगी नहीं होगी। उसके बदले क्या दिखाया जा रहा है इंडिया में, सुजू में फिर से देखो, Demon Slayer मूवी देखो। मतलब इतना सेफ खेल रहे हैं कि भाई कुछ नया चाहिए ही नहीं, जो चला है वही चलाते रहो, बस सेफ खेलो, सेफ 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 सेफ, इतना सेफ भी नहीं यार। और हो सकता है शायद बाद में रिलीज भी कर दे, बट पहले जैसे सभी कंट्रीज के अनाउंसमेंट जैसे आ जाती है कि भाई इन इन कंट्रीज में इस इस टाइम को इस इस डेट को मूवी देखने मिलेगी, पर इंडिया के साथ ऐसा बहुत कम ही होता है। वेल कम ऑन, नॉर्मली कुछ नहीं हो सकता है कि हल्ला बोलने के बाद ही होगा। नंबर वन पॉपुलेशन, कुछ कुछ तो समझो यार। और ये वैसे वापस आते हैं अपनी spy family के टॉपिक के ऊपर, तो ये मूवी काफी ज्यादा पसंद करी गई है और इसका ट्रेलर ही तुम देख लो, मजा आ जाएगा देख के, समझ में आ जाएगा मूवी अच्छी है। और वैसे ये पूरी इस मूवी की स्टोरी जो होने वाली ओरिजिनल है, कोई कैनन स्टोरी नहीं है, मांगा से नहीं है, ओरिजिनल स्टोरी है और इसके ओरिजिनल राइटर नहीं देखी है, कोई अंडरस्टैंड नहीं है, तो मतलब मजा आएगा स्टोरी में। अप्रैल में जैसे कि हमने बात करी, कई सारी चीजें आ रही हैं अप्रैल में। स्पाई फैमिली मूवी अब भी Demon Slayer सीजन फोर की भी चर्चे हो रहे हैं कि अप्रैल में ही मिल सकता है देखने। फनीमेशन भी अप्रैल में बंद, काइजू नंबर एट भी अप्रैल में यहाँ पे प्रीमियर होने वाला है, और भी चीजें हो रही अप्रैल ही में। और यहाँ पे एक और चीज याद आ गई, अप्रैल में होने वाला है भाई साहब Attack on Titan का न्यू चैप्टर आने वाला है, मतलब मेन मांगा का एक और नया चैप्टर। और इसके बारे में कई चीजें भी हमें पता चल चुकी हैं, जैसे ये नया जो चैप्टर होने वाला है वो भाई साहब कंट्रोवर्शियल एंडिंग को Attack on Titan की बिल्कुल टच नहीं करेगा, आप दूर रहे। बल्कि ये चैप्टर बेस्ड होने वाला है एक फैन फेवरेट कैरेक्टर के ऊपर, शायद नाम बताने की जरूरत नहीं है, लीवाई। और न्यू चैप्टर का नाम डिस्कस कर चुके हैं, बैड बॉय बैड मुंडा। तीस अप्रैल को ये आने वाला है। कुछ ड्राफ्ट्स, कुछ अनफिनिश्ड यहाँ पे इमेजेस वगैरह भी लीक हुई थी, जिसको कि भाई साहब फैंस ने डिकोड कर दिया है, बहुत खतरनाक फैंस। उसके हिसाब से, उन ड्राफ्ट्स के हिसाब से ये कहानी फोकस करेगी लीवाई के रिलेशनशिप पे उसकी मदर और कैनी के साथ। और इन्हीं ड्राफ्ट से पता चलता है वो एक काफी गरीब फैमिली में पैदा होता है और फैमिली के नाम पे उसकी मॉम और वही रहता है, बाकी के पता नहीं क्या होता है। वो दोनों काफी मुश्किल से जिंदगी काट रहे होते हैं, काफी गरीबी में जी रहे होते हैं। पर कुछ टाइम बाद उनके पास कैनी आता है। अब ये कैनी कौन है? कैनी एक तरीके से कह दो तुम लीवाई का मामा, मम्मी का भाई। उसको उन दोनों के ऊपर दया आ जाती है और वो लीवाई को अपनी केयर में रखता है, अपने साथ ले लेता है। और वही वो बंदा है जो लीवाई को लड़ना सिखाता है, रूथलेस एम्पायरमेंट में बचना सिखाता है और वही इनिशियल ट्रेनिंग करवाता है लीवाई की। तो यही कुछ अभी पता चला है और बाकी कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह आएगी तो हम कवर करेंगे। पर हो सकता है कि इन्फॉर्मेशन आना बंद हो जाए किसकी? जुजुत्सु काइसेन के लीक्स की। क्यों ऐसा क्या हो गया? तो जुजुत्सु काइसेन के लीकर्स, जो बंदे भाई जुजुत्सु काइसेन के चैप्टर्स को पहले ही लीक कर दिया करते थे, चैप्टर आ नहीं पाया उसके पहले स्पॉयलर्स वगैरह आ जाते थे, लीक्स वगैरह आ जाती थी उसकी। तो इसके पीछे कुछ बंदों का हाथ था। अब क्या हुआ है कि वो बंदे पकड़े जा चुके हैं, अब हवालात में हवा खा रहे हैं। अब जैसे कि पहले हमने एक बार याद होगा कवर करी थी, एक यूट्यूबर भाई एनीमे के ऊपर वीडियो बना रहा था तो उसको जापान वाले पकड़ लिए। तो ये तो लीक ही कर रहे हैं, तो इनके साथ क्या होगा? तो इनका पकड़ना तो तय था, इनका कॉपीराइट एक्ट यहाँ पे वायलेट कर दिया इनने साफ साफ, भाई ये तो गए। और हो सकता है अब जुजुत्सु काइसेन की लीक्स वगैरह कम मिले या डिलेड मिले या फिर मिले ही ना। और कई सारे यूट्यूबर्स जो इन लीक्स को भाई कवर करके व्यूज छापते थे उनका धंधा बंद।
खत्म, बाय बाय,
और कुछ चीजें पता चली ये लीक करने वाले कैसे लीक करते थे। जैसे कि मांगा की कॉपीज बुक स्टोर में पहले ही अवेलेबल हो जाती हैं। ऐसा नहीं कि जब मांगा का रिलीज होना है जब ही वो बुक स्टोर में अवेलेबल हो, नहीं, पहले से अवेलेबल हो जाती है फिर बाद में सेलिंग होती है, ऐसा होता है ना। तो ये लोग क्या करते थे, उन्हीं स्टोर्स में जाके जुगाड़ करके पहले से उन मांगा को देख के उनकी फोटो खींच के अपलोड कर देते थे। ऐसे करके भाई लीकिंग हो जाया करती थी। इसलिए कहते हैं बुरे काम का बुरा नतीजा।
क्यों भाई चाचा?
अरे हाँ भतीजा। तो आज के एपिसोड के लिए इतना ही। आजू बाजू कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस दिख रहे होंगे, चाहे तो देख सकते हो। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब करो यार ऐसी मजेदार वीडियोस के लिए, अगर नहीं किया तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।